गाइज, अब जो मैं बताने वाला हूँ, उस पर यकीन करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन ये सच है एक बिटिश बिल्ली है, जिसका नाम है कोबी और उसकी पॉपुलारिटी का अंदाजा भी आप लोग नहीं लगा सकते हो उसका एक इंस्टाग्राम पे अकाउंट है, जिसका नाम है कोबी दुकैट और जानते हैं उस पर कितने फोलोवर्स हैं? उस पर 1.8 मिलियन फोलोवर्स हैं जी हाँ, एक बिल्ली के 1.8 मिलियन फोलोवर्स हैं मैं भी देख के हैरान रहे गया था बाइदेबो वो बिल्ली बहुत ही जादा क्यूट है आप चाहे तो उसको चेक कर सकते हैं गाइज इंडिया में तो स्कूल के अंदर पहली दूसरी ग्रेट से ही बच्चों के एक्जाम शुरू हो जाते हैं लेकिन जापान में ऐसा नहीं होता जापान में जब तक बच्चा 10 साल का नहीं हो जाता या फिर वो 4th grade तक नहीं पोहुँच जाता तब तक उसके स्कूल में उसके एक्जामस नहीं लिये जाते हैं उसके पीछे का reason ये है कि जापान में ऐसा माना जाता है कि स्कूल के पहले तीन सालों तक बच्चों की नोलेज चेक करने कی बजाए उनका character develop करना चाहिए और उन्हें manner सिखाये जाने चाहिए यानि कि जापान में नोलेज से पहले बच्चों को manner चाहिए जाते हैं गरी ऐसे आपको भी ये लगता है झाल